कि वेल्कम बेक तो हमारे जो सिरीज थी ओलंबियाड मैथ्स की उसकी सेकंड वीडियो रहेगी आपके लिए इसे पहले वीडियो मैंने पूरा पेपर दिखाया था आपको और कुछ कुश्चन सोल करवाया थे इसके अगर नहीं देखे आपने वीडियो जुरूर देखे ठीक है आज फिर मैं आपको एक टाइप के क्वेश्चन लेके आया है उस्प्लिफिकेशन के आपको दिखाई दे लाश्ट में जो डिवाइड में वन वाइवन ए ठीक है यह आपको दिख गया हुआ इसको सोल के से क्या जाए अगर देखो वैसे आप सोल करोगे इसको तो आप बहुत टाइम लग जागे मैं क्लिर बोल रहा हूंग ज़ो आपको बहुत सिम्पल सा तरीक है आपने क्या करन है जब भी ऐसा कुश्चन आएगा यह जो आगे वन लिखा हुआ है जहाब मैंने अरो मारक लगाया इनको कर लो कितने हैं पाइप किस में पलस में माइनस में पलस में ठीक है तो आप बोलो कि सरहां इतना दो हो गया बहुत आसान है अब अगला काम क्या करना लास्ट वाली उसके बाद अगली है फिर वन अभी सेम है इसलिए आपको लगेगा सर कोन शीया कोन से पीछे इसलिए मैंने आपके लिए एग्जाम्पल यह और भी बट अभी आप इस को समझे इस बार ठीक है उनमें आपको कलीर हो जाएगा ठीक है डोंट वरी अब देखिए यहां पर 2211 और वेह अब आपको यह देखना है कितने फंस थे 5 पाइप अदे तो दो प्लस वन उपर लिखका लो पलस वन किश्याच लिए लोगी है 5 हो गया काउंट तरले न ध्यान से ख़jamin आप इसमें अमें बता देता हूं इस बार फ्या करोगे पहले पता चल गया आपको लास्ट वाले ड्रम को डिवाइड में दे रखे वन वाइव लिखे देनी है ठीक है यह फाइफ टाइम्स मैंने वन्स लिखे हैं क्या करना है आपने इसको और इसको जोड़ दो और यहां लिख दो कितना आ गया यह क्या है मैंने एक्चुल में बता दू आपको इस वन की मैंने मल्टिप्लाई की है इस पलस वन से तो वन की मल्टिप्लाई करोगे वन से तो वन ही आएगा वन में वन जोड़ दिया फिर पिछे वाले ट्रम को जोड़ देना है ठीक है अब क्या करेंगे इस टू की करेंगे इससे ठीक है तो क्या हैगा थ्री बंजा थ्री थ्री प्रस्टू फाइब अब फाइब की मुल्टिप्लाई करेंगे बन से तो एट बंजा एट फाइब यहां तक क्लियर है अगर नहीं समझ में आया हो तो दोबारा इस यूडियो को इसका सिंपल सा जो भी आगे होगा उसको पर ले लिया जाएगा प्लस वन प्लस वन फ्लस वन एक हैं तो यहां पर आपके लिए इसका जो जवाब आएगा अगला स्टेप रहेगा सिरफ इसका जो लास्ट में आया है उसको पहले लिखे लो 30 जो से उसके तुरुंत बाद में है यानिके उसके पीछी जो है आठ है ठीक है तो थर्टीन बाइट हो गया वो लोगी सर अन्टिवाया है नहीं तो कुछ बच्चे दो समझ भी यह उसा ह है ऐसे करली न आप इसको डिवाइड बंजा ओर रहे गया तो वन लिखम्स फाइड बाइट और रहे गया फ् perspectives अउन्ट का धे चलिए ए घर एक लिए तो के लिए अब अगला कोश्चन देखिए बच्चो यह मैंने इसको ही इसको ही सोल करके दिखा रखा है इस तरह से ठीक है उसके बाद नेक्स्ट जो कोश्चन है आपके लिए यह माइनस का कोश्चन है अब यह कैसे करोगे वह देख लो आप कि पोश्चन से में हैं यहां फेब लगले यहां इतनी बार है ओ कि टू वाइफ थी खारी था अब तो पहले ए रो तरी शपाए अब कंसेप्ट क्या हुआ कि कैसे आए सर आप क्या करोगे करोगे कि त्री की बन से मल्टिप्लाईगी परेवनजा त्री ठीक है अब एक बाद ध्यान एकना आप मैं बोल जाओ इस माइनस के साइन इसे मजल मत हो जाना इसका में यहां पर यहां पर यहां पलस होगा तो पलस हो जाएगी लेकिन आएगा कहीं आप माइनस त्री कर दो बच्चों यह मत करना कंसेप्ट है कोई तुक्ता नहीं बोल रहा हूं मैं आपको हर कुश्यन में लगेगा तो क्या करोगे से पिछल ट्रम को माइनस कर दोगे अग्ले ट्रम कैसे निगली एक बार उसे पिछल ट्रम क्या है देखिए एक माइनस का ठीच दो और अगया उसके बाद नेक्स्ट है मैं इस त्री मल्टिप्लाइब आप माइनस त्री रहेगा मैं पर यहां पर फैक नहीं पढ़ना अब लेकिन पीछे वाली जो ट्रम है और मैंस का ठीच अबने खरना है तो मैंस का ठीच तो मैंस ट्रीपले ही बैठ सब्सक्राइब करें और या पांच एक्जम्पल दे दूँगा एसे और भी एक्स्ट्रा था कि आपके लिए जो है सब्सक्राइब करते रहे हैं यह कुश्चन आपके लिए इसका अपने कमेंट करना है ठीक है इसको नोट कर लीजिए नोट करो एक बार आपको चिंता मत करो ठीक है मैं आपको टोटली शोल करके दिखाऊंगा फिर आपको आता है तो इसको शोल करें और अंसर बेज़े जल्दी से ठीक है अब देखिए वही लास्ट वाल ट्रम बन वाईव त्टेक है उसके बाद कितने बार है प्लस टू प्लस टू प्लस टू और प्लस टू ठीक है वोड तूजा 10, 10 प्लस 1, 11, 11 तूजा 22, 22 प्लस 5, 27, 27 तूजा 54, 54 में आप एड़ कर लो, इतना आएगा, 54 में 11 एड़ करो, 65 आएगा, और 65 में आप मल्टिप्लाइ करोगे 2 से, 130, और 130 में एड़ करो 27, 157, और फिर वही क्या है, कि लास्ट वाइट रम को, उपर, उसके साथ लगती उट्रब को नीचे, 157, 157 by 65, और फिर्स्ट आपका राइट है, यह कोशन करा दिया मैंने, अब आपके लिए नेक्स्ट वो आप खुद करोगे, यह लो, टाइप 3, गवराना मत सेम वही कंसेप्ट है, आपकी बार सेम नहीं है, चेंज हो गया, बु करोगे, इसका जवाब आप खुद करोगे, कमेंट करना, मुझे फटा-पट, ठीक है, अगर आपको समझ में आ गया, तो जल्दी से एक थम सब उठा, देजो मेरी तरफ, ठीक है, यहां से हो गया, यह सर लिखो, कमेंट करो, ठीक है, अगर आपको समझ में आ गया, यह और बहुत आसान आपने देखी भी लिए, बहुत आसान कुछ भी नहीं है, चुटकियो में, कुछ सेगंडों में निकल जाएगा, ठीक है, जल्दी मिलेगे बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप ऐसे एक प्रेक्टिस करते रहें, अपने क्वेश्च कोई भी कुछिन, कोई बच्चा कुछिन नमर टाइप करना है, सिर्फ आपने कमेंट कर देना, मैं उसी कुछिन पर वीडियो डाल दूँगा, इस कुछिन पर ज्यादा कमेंट आएगे, उसकी वीडियो पहले आएगी, मैं डाल लूँगा तो सभी की, बट उसकी वीडियो से पहले आएगी, चीक है, और कंसेप्ट के साथ, पलस ट्रिक के साथ, ठीक है न, चलिए, नेक्स्ट वीडियों मिलेंगे जल्दी ही, तब तक के लिए, चैनल रखें अपना,